Friends, welcome back to my channel sneha momlifestyle. So friends, हम सबको पता है कि प्रेग्नेंसी में अल्ट्रासाउंड करना एक प्रेग्नेंट लेडी को कितना ज़रूरी है, क्योंकि अल्ट्रासाउंड ही ऐसा तरीका है, ऐसा जरिया है जिससे हमें पता चलता है बेबी के जन्म से पहले ही कि बेबी का डेवलपमेंट और ग्रोथ बराबर तरीके से हो रहा या नहीं है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अल्ट्रासाउंड कराई होगी 12 वीक के बाद, तो आपने अपने अल्ट्रासाउंड में कुछ पैरामीटर्स देखे होंगे जैसे BPD, HC, ABD, FL, TL। So इन पैरामीटर्स का बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है अल्ट्रासाउंड में, क्योंकि यही पैरामीटर का यूज़ करके डॉक्टर बेबी का एस्टिमेट फीटल, फीटल वेट कैलकुलेट करते हैं। तो आज इस पैरामीटर के बारे में हम बात कर रहे हैं वो है FL, फीमोरल लेंथ और टीबियल लेंथ। तो सबसे पहले हम जाते हैं फीमोरल लेंथ क्या होता है। फीमोरल, फीमोरल लेंथ ये पैर की हड्डी का माप लिया जाता है और यहाँ पे जो बेबी की जांघ से लेकर उसकी नी तक, उसके घुटने तक जो हड्डी होती है उसका मेजरमेंट लिया जाता है, जिसे FL भी कहा जाता है। और उसके बाद है टीबियल लेंथ यानी TL। यहाँ पर बेबी की घुटने से लेकर उसके एंकल की तक जो लंबाई होती है पैर की, उसका मेजरमेंट लिया जाता है और उसे बोलते हैं TL यानी टीबियल लेंथ। और इसका मेजरमेंट वीक बाय वीक कितना होना चाहिए ये इस चार्ट थ्रू आप देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, आई होप आप FL और TL का मीनिंग समझ गए होंगे। अगर आपको कोई डाउट या फिर कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर पूछ सकते हो। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल sneha momlifestyle को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइए। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। तब तक आप अपने बेबी का ख्याल रखें। Final friends, thank you so much for watching.